एक नोबल मान एक लड़की के पैर में पढ़ता है, प्रॉलम दवाती है, जब इसी नोबल मान का सरवंड इसी लड़की के पैर में है आज के हमारी मूवी, The Servant, एक रोमाइंस ड्रामा कोरियन मूवी है इस मूवी में हमें एक लव ट्रैंगल दिखाया गया है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना जाता हूँ गर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा इससे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है और बीना किसी देरी के एक स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन गैरेक्टर जिसका नाम है बांगजा जो एक बिजनेसमैन है यह हमसे इंट्रडियोस होता है बांगजा का इंट्रिव लेने के लिए एक आत्मी आया हुआ था क्योंकि उसे बांगजा पर एक बुक लिखनी है बांगजा को नहीं लगता कि उस पर अच्छी स्टोरी बनेगी पर बुक राइडर कहता है आप से इंट्रस्टिंग स्टोरी किसी की भी नहीं है आप इस एरिया के एक बड़े गैंग्स्टर हो यहाँ गैंग्स्टर का मतलब यह है कि बांगजा ने एक रिवॉल्ड किया था बांगजा भी एगरी करता है और इसके बाद उसकी स्टोरी सुरना स्टार्ट करता है बांगजा कहता है कि मैं हमेशा से बिजनेसमैन नहीं था वो पहले सरवंट हुआ करता था एक हाउस गेस्ट जिसका नाम था मा उसके साथ वो रहा करता था एक रॉयल अरिस्टोक्राट के लिए वो सरवंट था मूवी के फर्स सिन में हम देखते है कि मा बांगजा और एक लड़की इनके साथ डिनर कर रहे होती है मिस्टर मा के कैरेक्टर के बारे में यहां हमें पता चलता है कि वो एक बलेबॉय टाइप कैरेक्टर है जो लड़की उनके साथ डिनर कर रहे थी उसके साथ भी वो फलर्ट कर रहा था लेटकी जब चली जाती है तो बांजो को कहता है कि वो मेरे साथ फ्लर्ट कर रहे थी पर उसकी नजर तुम पर थी मिस्टर मा को पता है कि बांग जा एरिस्टोक्रेट के लिए काम करता है तो मिस्टर मा पुछते है कि तुम्हें उसके लिए काम करना कैसा लग रहा है बांजा कहता है कि वो अच्छा है, मुझे अच्छी तरीके से ट्रीट करता है यहाँ एरिस्टोक्रेट की बात हो रहे है, एरिस्टोक्रेट का नाव ली है अब मिस्टर मा कहते हैं कि ली जब से छोटा था तो उसे मैं उसे देखता आ रहा हूँ अभी तोग वो actual में ऐसा है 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 हमें figure out ही नहीं कर पाया हूँ यानि कि ली जो है यह हमारा बहुत ही twisted character है अब नेक्सिन में हम देखते हैं यह बांजा ली के साथ एक जगा पर dance देखने के लिए आया हुआ है यहाँ dance करने वाली का नाम चून है ली को चून का dance बहुत ही पसनाता है वो उससे अकले में मिलना चाहता है यही जब बांजा ने पहली बार चून को देखा तो उसे उससे प्यार हो गया अपने master के order complete करने के लिए बांजा चून के पीछे पीछे उसके chambers में गया चून और उसकी servant फिर डर गए क्योंकि इस तरीके से कोई भी आनमी उनके chambers में नहीं आता यह allowed नहीं है वांजा ने चून से कहा मुझा आपसे कुछ बात कर रही है पर चून की servant ने उसे मना कर दिया तब थोड़ी दर में ली वहाँ पहुच गया ली ने pretend किया कि उसने बांगजा को भेजा ही नहीं था उसने जोर से बांगजा को जहापड़वा रही वो चून के सामने अपना impression बनाना चाहता था ली चून को कहता है कि इसे आपको proper invitation देना चाहिए था इनकी बात चल रही थी तब ही और एक नोबेल मैन वहाँ पहुच गया वो चाता था कि जून उसके लिए भी dance करे जून ने अब इसके लिए मना किया पर वो मान नहीं रहा था फिर इस नोबेल मैन और ली में fight होने वाली थी पर ली उसे मार नहीं सकता था तो इस situation में बांग जा पड़ गया उसने इस नोबेल मैन को मार कर वहाँ से भगा दिया अब इस scene में हम देख सकते हैं कि ली चून पर impression जमाना चाता था इसी वज़े से उसे ने बांजाओ को slap किया था पर ये सब अब उल्टा हो चुका है जो नोबेल मैन चून का डांस देखना चाता था उसी को बांग जाने मारा चून को उसने अच्छे से प्रोटेक किया तो उसका इंप्रेशन अच्छा बन चुका है जो fight अभी अभी बांजाने की इस वज़े से ली को चून से बात करने का chance चला गया ली उसे बड़ी तकलिफ दे सकता है बांजा जब मिस्टर मा के साथ है तो उन्हें अपनी सब worries बताता है मिस्टर मा उसे कहते है कि अब तुमें उन दोनों के बीच फिर से एक meeting arrange करनी होगी जोन को हमेशा उसकी सर्वन प्रोटेक करती है अगर उसे कुछ भी बताना हो तो सर्वन को यह बताना पड़ेगा अगर वो नहीं माने तो सब प्लैन चोपट हो जाएगा अब बांजा को question है कि वो ऐसा क्या करे कि चुन की सर्वन वो जो भी खए वो मान जाए जैसे कि मैं पता है अगर उसने चुन से शादी कर ली तो यह बहुत ही बड़ा ओनर होगा मदर कहती है कि ली को तुम पसान आ गए हो तुमारे लिए ज़रूर वो कोई ना कोई तो मैसेज भेजेगा ही यह बात ही कर रही थी तो यह बांजा मैसेज देने के लिए वहाँ पहुचा जैसा मिस्टर मा नहीं कहा था उसी तरीके से चुन के सर्वन को उसने सेंसिटूली टच किया चुन की सर्वन डर गए और इसने मैसेज चुन को दे दिया अब इसके बाद ली चुन चुन की सर्वन और बांजा इन सब के एक मिटिंग होती है यह एक वाटरफॉल पर आते हैं ली और जुन ज़रा वाक के ले गए और थोड़ी से उन्होंने बात की चुन की सर्वन का नाम दानी है तो दानी और बांजा यह दोनों मील कुक कर रहे थे बाद में जब चुन और ली इनके पास आये तो चुन बांजा से बात करने लगे ली से जादा वो बांजा में इंट्रस्टेड है अच्छे से बांजा कुक कर रहा था तो कहती है कि तुम कितना डिलिकेटली कुक कर रहे हो कल तुमने एक आदमी को मारा था तब तुम बहुत ही स्टॉंग लग रहे थे बांजा में जंडल और स्टॉंग यह दोनों एबिलिटीज एक की टाइम पर है यह उसे बहुत अच्छा लगता है चुन ने बांजा की तारीफ की तो ली कोई अच्छा नहीं लगा बांजा का इंप्रेशन अप डाउन करने के लिए ली चुन से यहता है कि बांजा मिस्टर मा के साथ रहता है इसी वज़े से उसे यह सब ट्रिक्स आती होगी मिस्टर मा बदनाम है और बांजा उसके साथ रहता है तो यह सुनकर चुन उसमें डिसिंटरस्टेड हो जाती है चुन यहाँ से जा रहे थी तो अचनक से उसका पेर लचक गया वो चल नहीं पाय रहे उसका शूस पानी में गिर गया था तो बांजा डिरेक्ली जम मारता है पानी में से वो शूस लेकर आता है वो अब जल नहीं सकती थी तो बांजा अपने शुल्डर पर अब उसे घर छोड़ने जा रहा है घर जाते जाते चुन बांजा से कहती है कि तुम्हारा मास्टर बहुत ही आजीब है उसे खुद मुझे घर ले जाना चाहिए था तुम्हारे तो कपड़े भी गिले है बांजा क्याता है अगर तुम जाहो तुम्हें नीचे में उतार सकता हो चुन उसे पुछती है कि तुम्हें इस तरह से क्यों बात करे हो बांजा उसे कहता है कि मैं उमर में तुमसे बड़ा हो और तुम नोबल भी नहीं हो इसके बाद चुन उसकी तारीफ करती है कहती कि सब चीज़े तुम्हें सही से आती है इसी तरीके से बाते करते फिर ये घर जाते है अगली दिन बांजा ली से पुछता है कि तुम चुन को छोड़ने के लिए क्यों नहीं कहे थे ली कहता है कि मैं hard to get खेल रहा हूँ यानि कि अगर मैंने उसे भाव नहीं दिया तो मेरे प्यार में और भी पढ़ जाएगी लीने ये सब books में पढ़ा था अब आंग जाब worried हो चुका है वो चुन के प्यार में है पर अगर ली चाहे तो कभे भी चुन को पा सकता है उसे चुन सिर्फ अपने लिए चाहिए वो किसी भी हालत में उसे पाना चाहता है तो फिर वो मिस्टर मा की help लेता है मिस्टर मा भी उसकी desperation समझ कर उसे help करने के लिए ready हो जाते है वो फिर बांग जा को सिखाते हैं गयते हैं कि जब तुम जुन के साथ होगे तब रिलाक्स होकर lean back करना और उसके shoulder पर देखना ये करने से वो uncomfortable हो जाएगी फिर तुम sneeze करना और उसे जकर लेना जब बांग जा चुन के साथ था और उसने try किया तो सचोज में work भी करता है चुन को समझ में ने आया और अगले सेकर में बांजा के वो बहुत पास थी इसके बाद next day में हम देखते हैं कि मिस्टर मा बांजा से बात करते हैं वो कहते हैं चुन के चेंबर से एक लेटर बहाँ जा रहा था जो लीग के लिए था ये लेटर मिस्टर मा ने पढ़ लिया मिस्टर लीग को उसने राप में मिलने के लिए इन्वाइट किया था इसमें सीरिल ट्यू बाते लिखी होई थी मांजा कहता है कि चुन ऐसा नहीं लिखेगी मिस्टर मा कहते है कि मुझे मालुम है ये उसकी मदर ने लिखा होगा इसके बाद उसे रिजाना ये तुम्हारा काम है मदर जुन को ली के साथ होने के लिए फोर्स कर रही है मदर बांजा को लेकर भी उसे वार्निंग देती है कहती है उसके साथ तुम कुछ भी मत करना इसके बाद हम देखते हैं कि ली रात में चुन के घर पर आता है उसने रात वही बिताई जब वो सुबा घर पर जा रहे थे तो ली बांजा से कहता है कि उसके रात बहुत या अच्छी थी थोड़ी देर में उस स्टबंक पें स्टार्ट हो गया उस रात जो भी सब हुआ ये सब चीजें मिस्टर मा को बांजा बताता है मिस्टर मा कहते हैं कि अगर वो उसके साथ इंटिमेट हुआ होता तो उसका पेड नहीं दुखता तुम ज़्यादा वरी मत करो वो बांजा को कहते हैं कि आप तुम्हें जल से जल उसके साथ intimate होना है उसे वो कुछ tips देते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि रात में directly बांजा चून के पास पहुच जाता है उसे देखकर वो बहुत डर गई थी वो चिलाने वाली थी पर बांजा भी बहुत डर चुका था उसे request करता है कि प्लीज ऐसा मत करो गर किसी को पता चला तो मुझे वो सब मार डालेंगे चून भूशती है तो फिर तुम आए ही क्यों बांजा कहता है कि मुझे लगा था कि मैं इतना डरूंगा नहीं इसके बाद उसके पास आकर उसके साथ वो intimate हो जाता है इसके बाद हम मारी मदर ने मुझे force किया था मैं कुछ कर भी नहीं सकती थे मिस्टर मा को जब इस सब situation के बार में पता चलता है तो कहते है कि तुम्हें जरा careful रहना चाहिए उसकी मदर बहुत ही डेंजरस है एक्च्वल में मिस्टर मा जब यंग थे तब चुन की मदर के साथ भी हो intimate होए थे एक साथ चुन की मदर और उसकी सिस्टर के साथ उनकी relationship थे चुन की मदर जेलस होगी और उसने अपनी सिस्टर कोई अंधा कर डाला इसलिए मिस्टर माग है थे चुन की मदर बहुत ही डेंजरस है तुम्हें उन सब से डर कर रहना चाहिए बांजा सुनने के लिए रेड के लिए वो कहीं दूर जा रहा है उसे कींग के लिए एक बड़ी पोस्ट चाहिए ली बांजा से एक favor मांगता है वो गहता है कि मैंने चुन को एक promise किया था कि मैं उससे शादी करूंगा ये promise करने के लिए उसने एक contract पर sign किया हुआ था वो बांजा से कहता है ये रात में तुम चुप के सिवा जाना और वो contract चुरा कर लेकर आना जिस तरीके का contract चुन ने ली के साथ क्या है उसी तरीके का बांजा के साथ भी उसका है बांजा जब एक contract चुराने के लिए रात में वहाँ पहुचता है चुन उसे पकड़ लेती है बांजा उसे समझाता है तो इको सब कुछ बात पता चल चुकी है पर वो जादा केर नहीं करता इसके बाद अपने education के लिए वहाँ से चला जाता है बांजा और चुन के लिए ली एक problem था अब वहाँ से जा चुका है तो इनके लिए सब कुछ सही हो जाता है चुन के मदर के अच्छे से connections है तो एक businessman से उसे मिलाती है मांजा भी अच्छे से एक business करना चाता है slowly slowly उसका business grow तो होता ही है पर इसके साथ उसकी चुन के साथ relationship भी grow होती है सब कुछ सही चल रहा था पर एक दिन अचानक से इन्हें news मिली कि ली ने exam पास कर ली है अब ली एक royal inspector बन चुका है वो डाइक लिए king के दिकता है कुछ royal लोग थे जो इसे honor देने वाले थे पर उनका stamp वो भूल चुके थे ली इन पर गुस्सा हो गया बात में इन लोगों ने ली से बात की वो कहते हैं कि बहुत चारे तुम्हारे जैसे लोग आते रहते बर कोई भी टिकता नहीं टिकते वो लोग है जिनके पा और से कहता है कि हमने इतनी पढ़ाइखी और इसके बाद भी हमें इस तरह से treat क्या जा रहा है यह स्ट्र कहता है कि मैंने पढ़ाई तो एक ही चीज के लिए की थी मुझे अच्छी लड़किया मिल सके यह मैजिस्ट्रेट ली को कहता है कि तुम अगर अच्छी स्टोरी कि के लोग को सुनाओगे तो तुम्हारा जल से जल प्रोमोशन हो जाएगा ली कनिंग है और उसे फिर एक आइडिया आता है वो इस मैजिस्टेट को गहता है और तुम्हें अच्छी लेड़की चाहिए तुम मुझे एक बहुत ब्यूटिफू लेड़की पता है वो चौन के भ जोश्ती है कि क्या ली आ रहा है इसी वज़े से तुम रेडियो हो रही हो चुन कहीं थी कि हां तुम ही तो जाती थी कि मैं हायस्ट पीडर पर सेल हो जाओ इसके बाद ली चुन से मिलने के लिए आता है पर बांजा उसे रस्ते में रोक लेता है वो गहता है कि चुन की तो जब बांजा चुन से बुझता है कि कि इस बारे में तुम बात कर रहे थे पर चुन उसे कुछ भी नहीं बता दिये जैसा ली ने मैजस्टाट को कहा था कि चुन बहुत ही ब्यूटिफुल है तो मैं उसे पाना चाहिए तो यह करने के लिए मैजस्टाट चुन के घर प पर यह मैजिस्टार्ट माना नहीं उसने यहाँ तमाशा खड़ा कर दिया थोड़ी दिर में फिर चून यह आए उसने खुद अपुलजाइस किया और कहा कि मैं आज बहुत बीमार हूँ आपके लिए मैं डांस नहीं कर सकते और मैजिस्टार्ट अब भी मानने के लिए रेड बांजा एक बिजनसमैन है पर फिर भी उसके पास कोई भी पावर नहीं है वो सब लोगों से help मांगता है पर कोई भी उसे help करने के लिए रेडियो नहीं है इसके बाद डारिकली वो लीग के पास आता है लीग बांजा से कहता है यह तुम तो मुझे उससे मिलने भी नहीं दे रहे थे, बांजा के बहुत गिड़ी गिड़ाने के बाद, वो उसे help करने के लिए मान जाता है, चुन को जहाँ बंदी बनाय हुआ है, बांजा उसे रात में वहाँ मिलने के लिए जाता है, उसे कहता है, कि मैं सब को सही कर दोंगा, चुन उसे कहती है, कि तुम सिर्फ ए इंडिमेट होने वाला था तभी बाहर बांजा ने तमाशा खड़ा कर दिया मैजिस्टार्ट के ओर्डर पर सब लोग फिर बांजा को मारने लग गए गुजी बलों में ली फिर वहाँ पोच गया ली ने अपना फेस कवर किया हुआ था ली एक रॉयल इंस्पेक्टर है वो क इन लोग के पास अच्छी स्टोरीज होती है उन्हें अच्छा सा प्रोमोशन मिलता है तो यही स्टोरी वो क्रियेट कर रहा था जब वो चुन से मिला था तभी भी यही उन्होंने डिसकस किया था उसने अभी अपना फेस नहीं दिखाया है किसी को भी पता नहीं है कि जो रॉयल इंस्पेक्टर यहां आया हुआ है यह ली है यह फिर अपने सोल्जर्स को ओर्डर देता है चुन को बाहर लाया जाया वो चुन से कहता है मैजिस्टार्ट एक टेटर था पर फिर भी वो मैजिस्टार्ट था उसकी ओर्डर तो वह ओबे करने चाहिए थी चुन ने ली के साथ उसका मैरेज का कॉंटाइक्ट जो था इस सबको दिखाती है उसका वायलेशन हुआ तो इसलिए वो जीना नहीं चाहती है वो इक चाको लेकर अपने आपको मार लेती है ली फिर अपना चहरा सबको दिखाता है वो कहता है कि सिर्फ मैं चुन को टेस्ट कर रहा अगर हो मर गे तो मैं क्या करूंगा यह सब एक नाटक था और ली को बताने के लिए एक अच्छी सी स्टोरी मिल चुकी है चुन का फिर इलाज किया जाता है और उक बच चुकी है ली पावरफुल है तो उसने बांजा को कैदी बना लिया है आखरी बार चुन उससे मिलने क चाहिए यह जहां पर होते हैं तो तुनों एक साथ होते हैं इसी तरीके से इनकी रिलेशन्शिप चल रही थी एक वाटरफॉल के पास जहां पर चुन बांजा और ली फर्स टाइम मिले थे वही पर हम एक सीन देख सकते हैं यह माउंटन पर है और माउंटन बहुत ही की पर यह हमेशा भागते रहे और फिर से मुवी के फर्स में हमें जो दिखाया गया था कि बांजा पर बुक लिखी जा रही है बांजा एक पावरफुल गैंस्टर बन चुका है तो उसका कोई भी जादा बिगार नहीं सकता यह सब अपने लाइफ की स्टोरी बांजा बु में मत लिखना मेरा कैरेक्टर ही तुम इस बुक से निकाल देना तुम लिखना कि चुन और ली एक दूसरी से मिले उसके बाद ली अपनी स्टेडिस के लिए बाहर गया और जब एक दूसरी के साथ मिले तो इन्होंने शादी कर ली वो राइटर को एक सिंपल सी लोग स्ट पर रखता है और पूरी गार्डन में घुमाता है इसी टाइव से उनकी फर्स डेट भी थी इसी तरीके से इस मुवी की एंडिंग हो जाती है अगर आपको एफ वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविस लेकर आते रह है